पूरे देश में COVID-19 भयंकर बिमारी के चलते जहां प्रदान मंत्री नरेंद्र मोदी ने पूरे देश में आगामी 14 अप्रेल तक लोकडाउन कर सभी को घरों में रहने के निर्देश दिये हैं वहीं प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदितिनात ने सर्व समाज के धर्म गुरूओं की बैठक कर सभी से कहा कि अपने अपने समाज के लोगों से अपील करें कि सभी लॉकडाउन का पालन कर घर में ही रहें वही नजीबाबाद के शहर काजी अफ़ान उलहक ने भी सभी शेत्र के जनता से अपील करते हुए कहा कि कोरोना वाइरस से घबराएं नहीं खुद बचें और लोगों को बचाएं उन्होंने कहा कि कोरोना वाइरस से निपटने के लिए पूरी दुनिया और हमारा मुल्क हिंदुस्तान भी बड़े बड़े कदम उठा रहा है इस बिमारी से निपटने के लिए डबलु एचो और हेल्थ मिनिस्टरी की तरफ से जो एडवाईजरी जारी की गई है उसका सब लोग पालन करें जिसमें एक एहम कदम और बड़ा फैसला हमारे प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी ने विगत 24 मार्च 2020 से आगामी 14 अपरेल तक लोक डाउन कर पूरे देश के नागरिकों को घर में रहने के लिए निर्देशित किया है शेहर के काजी ने कहा कि हम सब शासन प्रशासन के साथ खड़े हैं हम सब सरकार की गाइड लाइन का पालन भी कर रहे हैं विजनौर से आफ़ताब एहमत की रिपोर्ट काजी ये पाजी अफ़ानुला तमाम देश वासियों से ये अपील करता हूँ कि कोविड नाइटीन कोरोना वाइरस के लिए जो आप लोगों को इतियात पहले भी बताएंगे ति फिर दुबार अपील कर रहा हूँ कि आप लोग इसके रखें और लॉक्डाउन के नियमों का पूर लूप से पालन करें इसका बिल्कुल भी उलंगन ना करें आप लोगों को भी नुख्सान हो सकता है आप पूर देश को सकता है सची नेजभक्तिये ही है कआप लॉट ंं का पालन करें जैसे की सर प्रदेश के मुप्यमंतिय अग्याद के नात में अभी जर्देद जाली किरा था और जारी कि अनुनुन कहा कि कि सभी धर्गूर्मों की बैठख भी लिए और यह उपील पिल किरा रहे गशा सभी अपने सबाइक अब किया तहना, और भी आपको नुक्सान होगा और लोगक में सबाइब सब्सक्तितích और लुकिता कॏ लिए भंदादा मेने किता क्येज़ turbo जीम्हों के DRUMA, करते हैं इस कि आपील करता हूं के आप पहले जाकर अपनी मसाजिदों- नमास पढ़ते से लेकिन अब प्रॉक डॉपकर ने रामेश नियम का पालन करना शे। भी हमारा मख़भ से कहता है लाकि अबी ने फरमाया है कि आप लोग जो है जब कहीं बबा फैली भी हो बामारी फैली भी हो तो आप उसकी अतियात जो बताई गई है उसके इतियात करें और अपने घरों में रहें अपने घरों में ही अबादत करें और नफली अबादत वैसे मन लगाकर और दिल से करिता वज्जों से किया तो जरुवत है आप लोगों की दुआओं की दरवत है पूरे देश को हमें और आप सारे अवाम को इसलिए आप लोग अपने पूरे दिल के साथ पूरे शुद्धी के साथ जो है दूआ करें इंशालला यह करोना वायरस आपकी दूआओं के साथ भाग जाएगा